Hello friends, I am Aprati, welcome back to our channel plants space. हमने वीडियो नंबर 493 शेयर की थी। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि आज जो वीडियो हम आपसे शेयर करने वाले हैं वो उसी से ही रिलेटेड है और उसी का ही वो रिजल्ट है। तो जब हम कोचिया plant के सीड्स कलेक्ट कर रहे थे तब हमने उसमें से कुछ सीड्स लेकर ऐसे ही स्प्रिंकल किए थे और आपसे बताया था कि हम क्यों उनको स्प्रिंकल कर रहे हैं। तो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आपको सही से समझ आ जाएगा। तो अब आप देखिए कि बिना सीड्स ग्रो किए ही हमें कोचिया के इतने सारे plants मिल गए हैं। तो हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं जिनसे कोचिया के सीड्स ग्रो करना नहीं आता है, वो ये तरीका अगर अपनाएंगे तो आपको सही समय पर अपने आप ही कोचिया के plants मिल जाएंगे। तो ये पेपर कप्स हैं जिसमें होल्स होना ज़रूरी है। तो इन कोचिया के सी जो plants अपने आप ग्रो हो गए हैं, इनको हम पहले छोटे-छोटे पेपर कप्स में शिफ्ट कर देते हैं और फिर जो इनका मेन पॉट होगा उसमें शिफ्ट कर देंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट उसी बड़े पॉट में इसको लगा सकते हैं जिसमें आपको लगाना है। और पॉटिंग मिक्स हमने वही नॉर्मल plants वाला ही पॉटिंग मिक्स लिया है, गोबर की खाद और सैंडी सॉइल यानी जो रेतीली मिट्टी होती है उसका। तो इसमें बहुत अच्छे से plant चल जाते हैं। बहुत बार हमने ये मिक्सचर बताया हुआ है, हमारे ज़्यादातर व्यूअर्स को पता है। अगर आपने नहीं वीडियो देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सॉयल बनाने की वीडियो भी, मिट्टी तैयार करने की वीडियो भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से मिट्टी ले ली है, पेपर कप्स में भर लिया है, उसमें ड्रेनेज होल भी कर लिए हैं और अब इन पौधों को बाहर निकालने की बारी है। हमेशा जो सीड्स आप स्प्रिंकल करते हैं, बिखेरते हैं, उनको इस तरह से बिखेरिए कि वो थोड़ा दूर दूर रहें, क्योंकि आपस में अगर आप पास पास बिखेरेंगे सीड्स को तो पौधे काफ़ी पास पास ग्रो हो जाते हैं, फिर उनको बाहर निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो देखिए बिना ग्रो किए ही हमें इतने सारे पौधे मिल गए हैं बहुत आसानी से। और इसमें ये भी नहीं देखना पड़ता कि कौन से सीज़न में हमें सीड्स ग्रो करने हैं, कौन से सीज़न में इनके पौधे बनकर आएंगे, कोई टेंशन ही नहीं है। अपने आप जैसे ही सीज़न आएगा कोचिया के पौधे अपने आप तैयार हो जाएंगे। और देखिए इस तरह से इनको निकालना है। पहले तो आप सॉइल को हल्का सा नम कर लीजिए, यानी कि थोड़ा सा उसमें वाटरिंग कीजिए। तो क्या है, मिट्टी झड़ती नहीं है रूट्स पर से और plant जो है डिस्टर्ब नहीं होता। और ऐसे जैसे हम केक को कट करते हैं, केक काटते हैं, बिल्कुल ऐसे ही चारों तरफ से एक नाइफ़ की हेल्प से, चाकू की हेल्प से आप इसको कट कीजिए और ये सॉइल के साथ ऐसा का ऐसा बाहर आ जाता है। बस जो पेपर कप में हमने मिट्टी ली हुई थी उसी के ऊपर ये बाकी सॉइल भी रख देते हैं, हल्का सा प्रेस कर देंगे। इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं। पहली बात, रूट्स डिस्टर्ब नहीं होती हैं बिल्कुल भी, जिससे इन छोटे पौधों के मरने का खतरा बहुत कम रहता है और इजीली ट्रांसप्लांट हो जाते हैं। तो ये भी एक अच्छी बात है। हमारे बहुत से व्यूअर्स डरते हैं कि जब हम पौधों को, छोटे पौधों को शिफ्ट करते हैं तब हमारे बहुत से plants मर जाते हैं। तो अगर आप इस तरह से पौधों को बाहर निकालेंगे, यानी कि रूट्स बिल्कुल भी सॉइल से अलग नहीं होंगी, तो आपका पौधा मरने के चांसेस बहुत कम होंगे, जो कि वीडियो के लास्ट में हम आपसे शेयर भी करेंगे कि देखिए दो तीन दिन बाद भी हमारे plants बिल्कुल ठीक हैं।
ये काम आप शाम को कीजिए, जब भी कोई नया पौधा लगाते हैं, रिपॉट करते हैं, ट्रांसप्लांट करते हैं, फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं या कोई आप पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं, हर काम आप शाम को कीजिए जब सूरज की गर्माहट थोड़ी कम होती है। बहुत अच्छा समय होता है शाम का। और जैसे आपने ये नए पौधे इन पेपर कप्स में या जो भी आप पॉट में ग्रो कर रहे हैं उसमें लगाए हैं, तो उनको आप दो दिन कम से कम धूप में ना रखें, उनको पहले उनकी रूट्स को सेट होने दें सॉइल में। तो फिर क्या होगा, फिर आप दो दिन के बाद या तीन दिन के बाद उनको सेमी शेड में रख सकते हैं, यानी कि जहाँ हल्की धूप आती हो या दूसरे पेड़ों की छाँव में रख सकते हैं। और फिर धीरे धीरे फिर उनको डायरेक्ट सनलाइट में आप शिफ्ट कर सकते हैं। तब तक वो थोड़ा हेल्दी हो जाते हैं, उनकी रूट्स सेट हो जाती हैं। तो सभी पेपर कप्स में हमने कुछ plants लगा लिए हैं, बहुत ज़्यादा plants हो गए हैं, तो इनको क्या होगा, संभालना भी मुश्किल होता है, पॉट्स की भी दिक्कत हो जाती है थोड़ी सी, इतने सारे पॉट्स लगाने होते हैं। तो इस तरह से हमने कुछ ही पौधे अभी इसमें से निकाल लिए हैं। तो ये लगभग दस पौधे हमने तैयार कर लिए हैं। तो ये बहुत अच्छा तरीका है, सीड्स भी ग्रो नहीं करने होते हैं और हमें plants भी सही समय पर मिल जाते हैं। और अगर आप फिर भी सीड से ग्रो करना सीखना चाहते हैं तो इस पर भी एक वीडियो हम जल्दी ही लेकर आएंगे। तो देखिए बाकी हमने सॉइल से कवर कर दिया है क्योंकि इसमें से मिट्टी भी निकाली गई है। तो ये है वो plants, इनको हमने एक जगह पर रख दिया था। और देखिए कुछ दिन बाद, यानी दो से तीन दिन बाद आप देखिए plants बिल्कुल ठीक हैं, इनमें से कोई भी पौधा नहीं मरा है, लेकिन एक पौधा मर गया है। तो ऐसा कभी-कभी हो जाता है, कभी किसी plant की रूट डिस्टर्ब हो जाती है तो ऐसा हो जाता है। तो कोई बात नहीं, इसको हटा देंगे और इसकी जगह पर फिर से एक नया पौधा लगा देंगे, क्योंकि plants काफ़ी सारे हैं। तो कोचिया plant बहुत ही अच्छा एक ऑर्नामेंटल plant है, आपके गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता है, तो आप ज़रूर ग्रो कीजिए। और कभी भी कोई क्वेरी है, क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, कोई दिक्कत आती है तो ज़रूर पूछिए, हम जल्दी से जल्दी आंसर करेंगे। तो इनको लगाना कैसे है, जो कि हम अपने seasonal winter flowering plants grow करना जब हमने बताया था तो आपको ये जो टेक्निक है ये हम बता चुके हैं कई बार। तो इनको निकालने से पहले आप इनको हल्का सा नम कर लीजिए, जिससे क्या होगा, सॉइल रूट्स पे से झड़ती नहीं है, मिट्टी झड़ेगी नहीं, तो plant आपका बिल्कुल ठीक रहेगा। और देखिए इस तरह से इसको दोनों उंगलियों के बीच में इस तरह से रखना है और इस तरह से हल्का सा इसको इस तरह से टैप करना है। और देखिए इस तरह से ये मिट्टी के साथ ही ऐसा का ऐसा बाहर आ जाता है और हम इन्हें पॉट दे सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी है तो ज़रूर पूछिए। अभी हम पॉट नहीं दे रहे हैं, फ़िलहाल तैयार नहीं है, तो ये आपको केवल बताना था। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। Thank you.